Audio Jungle.
Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम नेचुरल गैस की analysis करेंगे Time Cycle के बेसिस पे, क्योंकि ये ऊपरी लेवल से बहुत ज़्यादा फॉल हो चुका है और बहुत सारे निवेशक, ट्रेडर हर लेवल पे कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं और या कोई लोग इसको बाई भी करना चाहता है, उस पर्पज़ से भी हम स्टडी करेंगे। लेकिन उससे पहले मेरा डिस्क्लेमर होगा कि इस वीडियो में जो भी स्टडी और analysis कर रहे हैं ओनली एजुकेशनल लर्निंग पर्पज़ से, ना कि ट्रेडिंग पर्पज़ से। अगर आप ट्रेड करते हैं तो उसमें हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है और जो भी ट्रेड करे अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय लेकर के और अपने रिस्क रिवार्ड पर ट्रेड करें। सेकंड थिंग, मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को सबसे पहले मैं अपनी एक स्टडी शेयर करना चाहूँगा जो मैंने ऑब्जर्व किया है मार्केट से। एक्चुअली मार्केट में हर आदमी कुछ ना कुछ अच्छा नॉलेज रखता है, फिर भी वो डरता है। डरता इसलिए है क्योंकि वो इतना लॉस कर चुका है या इतना मतलब कोई भी ट्रेड लेता है किसी भी analysis के पर्पज से, लेकिन वो ट्रेड होता है अच्छा ट्रेड अच्छा प्रॉफिट नहीं बना पाता है और उसकी ट्रेड अच्छी भी होती है, मे भी उसकी सेवेंटी परसेंट ट्रेड अच्छी होती है, अच्छी जिसकी analysis वो सेवेंटी परसेंट ट्रेड अच्छा करता है, लेकिन उसमें जो प्रॉफिट बुक करता है only five to ten percent, और जो थर्टी परसेंट जो ट्रेड करता है, जो थर्टी परसेंट ट्रेड है वो गलत होते हैं और उसमें लॉस करता है सेवेंटी परसेंट पैसा। मीन्स अपने कैपिटल का सेवेंटी परसेंट पैसा अपने thirty percent wrong decision, wrong trade के कारण करता है और सेवेंटी परसेंट पैसा वो अर्न करता है ए, मात्र दस से बारह परसेंट पैसा। इसके पीछे क्या रीजन है? क्या उसकी analysis गलत है? बिल्कुल भी नहीं, analysis उसकी सही है, क्योंकि कोई भी आदमी स्टॉक मार्केट से हंड्रेड परसेंट analysis नहीं कर सकता है। अगर आप सिक्सटी टू सेवेंटी या एट्टी परसेंट भी अगर analysis आपकी सही निकलती है, अगर आप दस में से आठ ट्रेड, सेवन ट्रेड अगर आप सही लेते हो तो आप परफेक्ट हो। लेकिन गलत क्या हो जाता है, जो तीन या चार जो ट्रेड आपके जो लॉस होते हैं, दो या तीन ट्रेड, उसमें आप ज्यादा लॉस दे चुके होते हो और छह से सात ट्रेड जो आप प्रॉफिट गेन करते हो उसमें आप प्रॉफिट कम करते हो। अल्टीमेटली आप आपका लेजर लॉस में होता है। इसके पीछे क्या रीजन है? इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है कि हमें पता नहीं होता है कि कब खरीदना चाहिए और कब बेचना चाहिए, क्या वो कौन सा टाइमिंग अच्छा है। और चार्ट भी ऐसे दिखते हैं, आप देखिए नेचुरल गैस ने ये पिछले पांच महीने छह महीने के कंसोलिडेशन के बाद इसने ब्रेकआउट किया और ऊपर ब्रेकआउट हुआ, लेकिन ये दो ही तीन दिन के अंदर में किसी ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा कि दो तीन दिन के अंदर में गैप डाउन हो जाएगा और इतना बड़ा फॉल हो जाएगा। हर लेवल पे लोगों ने निवेश किया हुआ है कि ब्रेकआउट हो चुका है, नीचे कहीं ना कहीं एक सौ नब्बे पे एक सौ अस्सी पे सपोर्ट मिलेगा और हर लेवल पे तो टाइमिंग करना जरूरी है। मैंने भी स्टार्टिंग के तीन चार साल में इतना स्टडी करने के बाद भी पैसा इतना लॉस किया, सब कुछ analysis सब कुछ सीखने के बावजूद भी पैसा लॉस होता था। क्यों? क्योंकि हमें टाइमिंग का नॉलेज नहीं था। इसीलिए मैं टाइमिंग पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। बहुत सारे लोग मेरे चैनल को देखते हैं, उनको ये लगता है इसको इसको technical नहीं आता है, बस एक फार्मूला लेके बैठा रहता है। मेरे पास technical, मैं एक एक मूविंग एवरेज पे कितने परसेंट के ऊपर ब्रेकआउट होगा, कितने परसेंट तक एक मूविंग एवरेज के ऊपर जा सकता है, आर एस आई अपने लॉन्ग टर्म आर एस आई का मूविंग एवरेजेस क्या होते हैं, कब कहां पे सपोर्ट होगा, ये सारे कैलकुलेशन मैंने सॉफ्टवेयर में प्रोग्रामिंग के थ्रू निकाले हुए हैं, क्योंकि उन्हीं के साथ मैंने तीन से चार साल स्टडी किया और ऑब्जर्वेशन किया कि उसमें पैसे नहीं बनते हैं। आपकी analysis परफेक्ट होगी फिर भी पैसा नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि टाइमिंग इसमें रिक्वायर्ड है। कौन सा गलत टाइम है, कौन सा फॉल्स ब्रेकआउट है, कौन सा रियल ब्रेकआउट है, इसकी टाइमिंग करना बहुत जरूरी है। इसीलिए मैं टाइमिंग पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। मैं आज के डेट में कोई चार्ट पैटर्न नहीं देखता, ओनली टाइमिंग देखता हूँ। और टाइमिंग के साथ टाइमिंग का एक केवल गैन Time Cycle analysis नहीं है, गैन इलियट टाइम साइकिल एक मैनुअल analysis भी होते हैं। कुछ चीज़ें होती है जो नेचर के रूल को फॉलो करता है, उस स्टडी को भी मैं फॉलो करता हूँ। कुछ एस्ट्रोलॉजी के जो साइकिल है, मैं एस्ट्रोलॉजी को नहीं मानता, लेकिन एस्ट्रोलॉजी का कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमारे माइंड पे इफेक्ट करता है, उसकी भी analysis करते हैं। और टाइम साइकिल को तीन चार पैरामीटर के बेसिस पे जो परफेक्ट बैठता है और मुझे कॉन्फिडेंस देता है कि हाँ यहाँ पे बाई करना चाहिए या यहाँ पे सेल करना चाहिए या इसका टॉप बन चुका है, यहाँ पे इसका बॉटम बन चुका है, उसके बेसिस पे मैं अपना डिसीजन लेता हूँ। तो इसलिए गैन टाइम साइकिल के साथ साथ और भी टाइम साइकिल स्टडी होती है, उसकी कंप्लीट मैं एजुकेशन भी कराता हूँ। कोई अगर इंटरेस्टेड है तो जुड़ सकता है हमारे साथ आगे। और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई भी क्यूरी है तो हमारे मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि यहाँ से नेचुरल गैस का बॉटम कब बनेगा। तो आपको मैं यहाँ प्रूफ भी दूंगा, मैंने बहुत सारे analysis किए हुए हैं। अब मैं नेचुरल गैस का भी टाइम साइकिल के थ्रू प्रूफ करूंगा। सबसे पहले ये जो टॉप बना है ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को, इस टॉप से इस बॉटम के बेस पे, ये बॉटम बना ये टॉप बना, इसके बेसिस पे मैं analysis करूंगा कि ये जो टॉप बनने का डेट था तो क्या गैन ने पहले से, गैन Time Cycle ने पहले से ये डेट फिक्स कर रखे थे? बिल्कुल हाँ, मैं इसका प्रूफ दिखाऊंगा। बस आपको इस सॉफ्टवेयर में ट्वेंटी नाइन्थ का टॉप डाल दिया, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर का बॉटम डाल दिया, ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर का ये हमने बॉटम डाल दिया और ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर का हाई डाल दिया। इस हाई के बेसिस पे और टॉप के बेसिस पे हमने एक डेट निकाल दिया, जो date twenty six twenty six दिसंबर ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को टॉप बनना था। तो ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को एक टॉप बनना था। इसने ट्वेंटी सिक्स दिसंबर का, इसने आप देखो ट्वेंटी सिक्स को छुट्टी थी तो ट्वेंटी सिक्स को इसने एक टॉप बनाया। उसके बाद सेकेंड टॉप का जो डेट था हमारा, इसमें ट्वेंटी सेवन डेज और ऐड कर दोगे आप तो नेक्स्ट डेट निकल जाएगा। ट्वेंटी डे रेंज जो दिखा रहा है आपका, नेक्स्ट डे साइकिल जो है आपका आफ्टर ट्वेंटी सेवन डेज, तो उसमें आप ऐड कर दोगे ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी थर्ड जनवरी ट्वेंटी थर्ड जनवरी को ये दूसरा डेट इसका निकल गया। ट्वेंटी थर्ड को हॉलीडे होने के कारण, हाँ ट्वेंटी थर्ड का जो हाई था two two zero two two zero का हाई बनाया ट्वेंटी थर्ड जनवरी को। उसके बाद दो दिन बाजार चला और उसके बाद फॉल हो गया। और डिग्री टर्म्स में डिग्री टर्म्स में जो है ये आपका three sixty degree three sixty degree तक ये मूव किया और उसके बाद फॉल हो गया। तो हमारा जो Target था, मैक्सिमम जो Target था फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बेसिस पे टू थर्टी सिक्स और हमारा डेट ट्वेंटी सिक्स और अगला जो डेट आया ट्वेंटी उसके बाद, और वैसे डेट को मैंने बाइफर्गेट किया हुआ ट्वेंटी एट दिसंबर, फोर्थ जनवरी, इलेवेंथ जनवरी। तो इसमें जो डेट का डिफरेंस है after seven days, after seven days बाद एक टॉप बनेगा और मैक्सिमम टॉप जो बनने का चांसेस था टू टू थर्टी सिक्स का Target था, मैक्सिमम टॉप बनने का चांसेस था। तो इसने जो हाई बनाया है two thirty one, two thirty one का हाई बनाया है और जो डेट निकल के आया है ट्वेंटी फोर्थ जनवरी और दूसरा हाई जो है ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी का। तो आप इसमें इलेवन जनवरी में सेवन डेज ऐड करेंगे तो एटीन्थ जनवरी और एटीन्थ जनवरी में सेवन डेज ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी, तो फाइव फाइव Target डेट, मतलब हमने ये तीन ही डेट ले रखा है हमने, इसमें ये सेवन डेज को हम ऐड करते हैं। ये जो number of day required seven है, इसको हर सेवन डेज बाद एक डेट निकल के आता है और maximum seven days near to target हम आ गए, वहां पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे ट्वेंटी फिफ्थ को। और आप चार्ट पे भी, चार्ट भी आपको हेल्प कर रहा है कि डोजी सिग्नल दिया है तो यहां से आप निकल सकते हैं। तो आप ट्वेंटी थर्ड को भी निकल सकते थे, ट्वेंटी फिफ्थ को। Hundred percent time cycle, time को एनालाइज करना ही हंड्रेड परसेंट हम कोई गॉड नहीं है, लेकिन अप्रोक्सीमेट वहां पे हम पहुंच सकते हैं। अगर हम अस्सी परसेंट भी उस टाइम के नियर पहुंच गए तो वहां से हम एग्जिट हो सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। सेकेंड थिंग, अब मैं देखता हूं कि जो बॉटम बन रहा है उसका क्या डेट निकला है। तो हमने टॉप जो डाला है और ये पुराना बॉटम के बेसिस पे हमने जो बॉटम का डेट निकाला हुआ है, बॉटम का जो डेट है मैक्सिमम, अगर अगर ये अप ट्रेंड का करेक्शन है तो मैक्सिमम जो करेक्शन हो सकता है अठहत्तर परसेंट, और हंड्रेड परसेंट करेक्शन होने के लिए इसको मैक्सिमम चांस है जो हंड्रेड परसेंट, और उसके नीचे जाएगा तो one twenty three percent, one sixty one percent. तो वन सिक्सटी वन परसेंट का चांसेज अभी तो नहीं है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी करेक्ट कर चुका है, जिसका Target वन सिक्सटी फाइव का है, वन सिक्सटी फाइव का बॉटम बना चुका है और हम ऑलरेडी एक टाइम के पास आ चुके हैं। जो हमारा Target है twenty six twenty six February, twenty six February को हम इसका Target अचीव कर लेंगे। डाउन साइड में ऑलरेडी Target बना चुके हैं, एक पैनिक बॉटम बन सकता है आने वाले एक दो दिनों के अंदर में, फ्राइडे थर्सडे फ्राइडे को एक बॉटम बनेगा, वो bottom as for buying opportunity होगा, लेकिन गैन एंगल के हिसाब से थ्री सिक्सटी का जो Target था वो अचीव हो चुका है और फोर फिफ्टी की तरफ हम ऑलरेडी, हो सकता है फोर फिफ्टी के आसपास या थ्री सिक्सटी के बीच में बॉटम बनाए और यहाँ से फिर से हम ऊपर की तरफ चलेंगे। लेकिन ऊपर चलने के लिए जो Target होगा वो लो से कम से कम, मैं लो से आप लोगों को बता दूं, लो से लो से कितना चलना चाहिए। अगर वन सिक्सटी का बॉटम बनेगा, चलिए प्राइस वन सिक्सटी का, अगर वन सिक्सटी का बॉटम बनेगा तो one sixty seven, one seventy के ऊपर बाई बनता है, वन सेवेंटी टू का रेट से ऊपर आ जाता है तो ब्रेकआउट मिलेगा, जो इस क्रूड ऑयल एन जी को मैक्सिमम वन नाइंटी तक टू हंड्रेड तक लेके जा सकता है। तो या डबल बॉटम, एक्चुअली एक्चुअली ये ब्रेकआउट देगा, यहाँ से कंफर्मेशन ऑलमोस्ट मिल चुका है, ये बॉटम डबल बॉटम बना चुका है, तो मैक्सिमम डाउन साइड ऑलरेडी हम टच कर चुके हैं। चार्ट के बेसिस पे भी हमको हेल्प मिल रहा है, आर एस आई डाइवर्जन हो रहा है और यहाँ से तेजी पकड़ सकता है। लेकिन सोलह जनवरी तक इसमें डेंजर जोन है। आफ्टर सोलह जनवरी या पंद्रह जनवरी के बाद, सोलह जनवरी के बाद ही ब्रेकआउट हो जाता है, एक सौ इकहत्तर, वन वन सेवेंटी टू का लेवल कट जाता है, तो उसके बाद हम बाई कर सकते हैं। अभी जो बॉटम है इस बॉटम के बेसिस पे हम एक सौ अड़सठ के ऊपर बाई कर सकते हैं क्लोजिंग बेसिस पे, अगर सस्टेन करता है तो। तो ये रहा नेचुरल गैस और Time Cycle पे analysis. अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो जरूर share and subscribe and like करें। Thanks for watching this video. Okay bye.